और जेएनयू स्टूडेंट्स का लंबा इंतजार खत्म होने वाला है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शाम को स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण करेंगे और शाम साढ़े छह बजे pm modi Swami Vivekananda की साढ़े ग्यारह फीट ऊंची प्रतिमा का उद्घाटन करने जा रहे हैं। और इस कार्यक्रम में एचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक भी शामिल होंगे। एडमिशन, एडमिन बिल्डिंग में यह कार्यक्रम होगा और इस दौरान मालिनी अवस्थी और सांस्कृतिक कार्यक्रम भी पेश किए जाएंगे। पहले स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का उद्घाटन साल के शुरुआत में होना था, लेकिन विवाद और कोरोना की वजह से तारीख को बढ़ाना पड़ा। लेकिन अब जो लंबा इंतजार था वहां के स्टूडेंट्स का, छात्रों का, वो आज पूरा होने जा रहा है, जब प्रधानमंत्री मोदी करीब साढ़े छह बजे आज शाम को स्वामी विवेकानंद की 11 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि अभी ये फिलहाल जो प्रतिमा है उसे ढका गया है। हालांकि इसे साल के शुरुआत में ही इसका अनावरण होना था, लेकिन कोविड के वजह से और साथ ही जो विवाद हो रहा था उसके चलते इसके डेट को आगे बढ़ाया गया। लेकिन आज जो एक लंबा संघर्ष किया वहां के कई छात्रों ने, वो चाहते थे कि यहाँ पर विवेकानंद की जो फिलॉसफी पढ़ाई जाती है, उनके जीवन के बारे में पढ़ाया जाता है, तो उनका एक प्रतिमा होना चाहिए, उनकी एक मूर्ति होनी चाहिए। और ये मांग आज पूरी होने जा रही है। और एडमिन बिल्डिंग में प्रोग्राम होगा जिसमें प्रधानमंत्री मोदी वर्चुअल यानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसमें शामिल होंगे और एचआरडी मिनिस्टर शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक भी इसमें शामिल होंगे। आइए आपको बताते हैं कि आखिर कैसे JNU कैंपस में विवेकानंद की यह प्रतिमा स्थापित हो पाई है। आज जिस मूर्ति का अनावरण प्रधानमंत्री मोदी करने वाले हैं उसकी लड़ाई का इतिहास 15 साल पुराना है। जेएनयू में मूर्ति स्थापना की कवायद 2014 से शुरू हुई, जब एम जगदीश कुमार ने कुलपति पद का संभाला था, पद संभाला था। 2015 में एबीपी के छात्रों ने वीसी के सामने विवेकानंद की प्रतिमा स्थापित करने की गुजारिश की। 2017 में कार्यकारी परिषद से प्रस्ताव पास हुआ और इसके बाद प्रतिमा बनाने का काम शुरू हुआ। मूर्ति की लंबाई 11 फुट से ज्यादा है, चबूतरा 3 फुट ऊंचा है और पंडित नेहरू की मूर्ति के ठीक सामने पंडित जी की प्रतिमा से 3 फुट की ऊंची है और विवेकानंद की मूर्ति वहां पर लगाई गई है। तो आप सोचिए 15 साल तक संघर्ष किया गया, उसके बाद जाके आज जेएनयू के कैंपस में स्वामी विवेकानंद की मूर्ति की स्थापना हो रही है। JNU कैंपस में जिस जगह पर यह मूर्ति लगाई गई है वहां से इंडिया टीवी संवाददाता संजय शाह ने एक रिपोर्ट भेजी, आप देखिए।
जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय कैंपस में आज स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण होगा। प्रतिमा का अनावरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शाम साढ़े छह बजे करेंगे। तकरीबन दो घंटे तक यहाँ पर कार्यक्रम चलेगा। उससे पहले सांस्कृतिक कार्यक्रम होगा और सांस्कृतिक कार्यक्रम के बाद नरेंद्र मोदी आ, इसका अनावरण करेंगे। फिर उनका आ, भाषण भी होगा, संबोधन भी होगा और यहाँ पे तकरीबन 400 से 500 लोगों की उपस्थिति में ये आ, आज स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण का कार्यक्रम रखा गया है। इस मूर्ति की स्थापना के लिए काफी लंबे समय से यहाँ के पूर्व छात्र संघर्ष करते आ रहे थे और पिछले दो साल की तैयारियों के बाद आज ये वक्त वक्त आया है जब इस कैंपस में स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण होने जा रहा है। कैमरामैन कुलदीप रावत के साथ संजय शाह, इंडिया टीवी, दिल्ली।
और JNU कैंपस में विवेकानंद की प्रतिमा को लगाने के लिए विवाद भी कम नहीं हुआ है। करीब एक साल पहले कुछ उपद्रवियों ने मूर्ति को नुकसान पहुंचाया था। कैंपस में लेफ्ट और एबीपी के छात्र संगठनों के बीच संघर्ष होता रहा है, लेकिन आखिर आज जिनके विचारों को छात्र पढ़ते हैं वो एक प्रेरक के तौर पर, संकेत के तौर पर उनके बीच होंगे। अभी रुकेंगे एक ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद कुछ और खबरें।